कि नमस्कार दोस्तों दोस्तों के यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे हाथ से बनी हुई जो हैंड मेटिड पाइले होती है जो राजस्तान और हर्याना में तक्रिवन चलती है जो काली भी नहीं पड़ती है और चांदी की बात करें तो पूर प्योर्टी उसके अंदर होती है और वन बाइवन करके मैं सभी डिजैन आपको बारिकी से दिखाता हूं जी हाँ सबसे पहले ये देखिए सर ये प्योर हैंड मेड पाइल इसका वजन लगबग ये कहिए कि लगबग धाई सो ग्राम के करीब यानि के पचिस तोले के करीब प्योर हाथ की बनी हुई ये पाइल है और साथ में इसका पेंच का भी सिस्टम है पेंच से ये आप पहन सकते हो इसी में ही एक पाइल में और दिखाऊंगा जो लगबग एक सो सतर असी ग्राम की पाइल है कितना चोड़ा ये पट्टा है और इसके निचे बारी कुंगुरू ये लगे हुए हैं और ये भी सेम इसी परकार पेंच की बनी हुई है पेंच से आप इस पाइल को खोल सकते हो और मैं कुछ बारी के पाइल ले दिखाता हूँ आपको जो लाइट वीड पाइल है और पर बरपूर डिजाइन है इसका हैंड मेड इसके कुंडे आप देखिए इतने हाथ से बने वी कुंडे हैं और ये जो चैन है इतनी आसानी से ये तूटने वाली चैन नहीं है चैन भ ये आप ले सकते हैं इसी में ही मैं आपको एक डिजाइन ओर दिखाता हूँ लगबग 50 गराम की आसपास पाइल है ये प्योर पट्टा पाइल बोलते हैं इसको हाथ से बनी हुई पाइल यानिके इसकी लाइफ भी बहुत ज़्यादा है ये जो चोड़ा पट्टा है ये ड कि इदर चैन है और बीच में ये जलर लटकन है तो ये भी लगबग 25-45 गराम की ये पाइल हाथ से बनी हुई पाइल आप हमारे पास ओडर कर सकते हो आप जिदर बैठे हो उदर से ही ओनलाइन आप करोगे तो आप इधर पर तक ये प्रोड़क्त बिलवर हो जाएगा प्य पाइल के निच्चे छोटे-छोटे गुरुल लगे हैं एंडमेटिड वाइले हैं ये बहुत ही जवादर्स पाइल है लगबग 90-100 ग्राम की करीब इस पाइल का वजन है और बहुत ही अच्छी डेली वेज पैनने वाली ये पाइल है मैं आपको एक पाइल और दिखाता इस पाइल की खास बात क्या है कि सरसे पहले तो ये जो उपर चैन लगी हुई है जी हां ये देखिए ये जो चैन लगी हुई है ये डबल है और इसके निच्चे ये जहलर लगी हुई है ये भी हाद से बनी हुई पाइल है इसके गुमरु आप देख सकते हो और जी हां ये इस तरीके से फाइल मजबूत पाइल है फाट से बनी हुई इस पाइल का वजन बाकट मैं आपको एक डिजैन और दिखाता हूं लगबग 100 ग्राम की आसबास यह जहलर पाइल है जहलर इसके नीचे बनी होई है पट्टे चैन के ऊपर जहलर बनी होई है और यह देखी कितना भैतरी नीजैन है हाथ से बनी होई यह पाइल है इसी में ही जालर में ही मैं आपको एक पाइल और दिखाता हूँ लगबग 80-90 ग्राम क्या वजन है इस पाइल का और यह पाइल आप देख सकते हो यह भी जालर की ही पाइल है और यह भी आप डेली पैन सकते हो बैठे आप यह का ओडर भी आप हमें कर सकते हो डेली यूज की एक और पाइल में आपको दिखाता हूँ एक और डिजाइन यह लगबग 45-50 ग्राम इस पाइल का वजन है और हैंड मेटिड यह पाइल एक पाइल का डिजाइन में आपको और दिखाता हूँ लाइट वेट पाइल है और डिजाइन देखिए आप यह पाइल पट्टे के अंदर है और इस पाइल का वजन भी लगब 55-60 ग्राम के करीब इसका वजन है और प्योर हैंड मेटिड यह पाइल है देख सकते हैं एक डिजाइन में आपको और दिखाता हूँ यह देखिए लबग 70-75 ग्राम इस पाइल का वजन है हैंड मेटिड पाइल है पट्टा चैन के निच्चे बारिक बारिक छोटा गुमरू लगा हुआ है और यह हाथ की बनी हुई पाइल है और कभी काली भी नहीं पड़ेगी हाथ की बनी हुई एक और पाइल में आपको द अब इसको ओडर भी कर सकते हैं यह देखिए यह भी हैंड मेट पाइल है लगबग इस पाइल का वजन है 40 ग्राम के करीब इस पाइल का वजन है और मैं आपको एक डिजैन और दिखाता हूं यह पाइल देखिए चैन के अंदर यह पाइल है बीच में गुच्छे डिजैन लगे होई हैं और इधर यह देखिए यह हैंड मेट पाइल और इस पाइल का वजन लगव 45-50 ग्राम इस पाइल का वजन है हैंड मेट चांदी के अंदर इंगे शटी च्यार पास्तों लेकी पाइल में आपको और दिखाता हूं इसी में ही हाथ की बनीवी अलग अलग में देखा रहा हूं यह देखिए हलकाल के बारिक बारिक लगे होई हैं और इस तरीके से यह हैंड मेट पाइल आपको और दिखाता हूं जो बहुत अच्छा डिजाइन है यह देखिए यह पट्टा पाइल है और इस पाइल के निच्छे बारिक चैनल लगी हुई है साथ में बुच्छियां भी लगी हुई है और यह हैंड मेट पाइल डिजैन देखिए आप और इसको गर बैठे आप और कर सकते हुए यह वीडियो कैसी लगी आपको तो प्लीज जुरूर के जिए एक पाइल यह देखिए हाथ से बनी हुई हल्किल की गुच्छियां है जो नीचे लटक मार यह लगबग यह लगा के चलिए साथ से 65 गराम के करीब इसका वजन है सतर पिचेतर गराम तक भी यह बन जाती है वजन के साथ से वजन कम ज्यादा आप इसमें चांदी की बरपूर गारंटी है यह 925 चांदी के अंदर भी यह सभी माल त्यार हमारे पास अवेलबल है कभी आप ले सकते हो कभी भी आप ओडर हमारे पास कर सकते हो मैं आपको एक डिजाइन और दिखाता हूं पट्टा पाइल यह थोड़ा पट्टा है लगबग 65 गराम की करीब 60 गराम की करीब जिनकी लाइफ अच्छी होती है मनलव यह कहिए कि दो-दो साल डाइडाई साल यह पाइल चल जाती है आराम से मैं आपको एक पाइल ओर दिखाता हूं 1200 गराम की करीब यह पाइल है और जहलत के अंदर है डबल पट्टे के अंदर और साथ में इसक चरकल तक पहुंचा यह ताकि उनको भी पसंद आये चीज़ यह देखिए लाइट वेट के अंदर लगव पचास गराम की पाइल है पास तो लेके करीब यह पाइल है दस गराम का एक तोला होता है और यह देखिया कितना श्यांदार यह पजेब है यह राजस्थानी स्टा करीब चैयन का काम होगा है और ये प्यवी ओल्प हाथ की बनी हुई यह इसी में में आपको एक डिजाइन और दिखाता हूं यह देखिए झाब का कि कि यह हलकर की बनी हुए उपर करब चैन है और प्यूर हाथ की बनी हुई ही कुंडे की यह देखका आगे और आपको के नभे की गराम के करीब की इस पाइल का वजन होता है यह भी जो वजन में बतारा हूं आपको वजन उसी में ही मिलेगा थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है यह देखे लगबग 45-45 गराम के प्रेशाइं यह आप देख सकते हो इस तरफ चैन हमें और उससंतर पणके आपको बोल रहा था यह देखिए पीच में गुंगरु का काम है पट्टा का काम है और प्योर हाथ की बनी हुई यह पाइल अप देख चुक्ति यह कि जालर में ही मैं आपको एक पाइल दिखाता हूं जो लगबग असी गराम के और इस लोग लाइट-वेट पाइल मा तक यह पाइल है और इसके कुंडे भी आप देख सकते हो हैं एक पाइल में आपको और दिखाता हूं इस चैन बीच में हल्किल की कुछियां लगी हुई है और यह घुम्रू बजना वाला या कम बजने वाला वह आपके ओपर डिपैंड है आप कुण सा डलवाओगे और यह हैंड मेंटेड पाइल है यह पाइल देखिए यह राजस्थानी स्टाइल पाइल है लगबग 90 ग्राम के करीब हैं यह पाइल है मैं आपको एक पाइल और दिखाता हूं यह अब आराम से वीडियो को देखिए तक ही मैं एक पाइल आपको प्रॉपर तरीके से डिजैन वगएरा दिखासके हैंड मेट वाइल घर बैठे आप इस पाइल को मंगा सकते और इसका डिजैन देखिए इस पाइल का वजन यह देखिए यह लगबग 110-115 ग्राम के करीब पाइल है चोड़ाइ पट्टे के अंदर हलका लका बारी कुंगरू और प्योर हैंड मेटेड हाथ से बनी हुई पाइल है तभी काली दिनी पड़ेगी एक डेली वेज पहनने की पाइल जो मतर 25 ग्राम 30 ग्राम के करीब यह पा प्योर चंदी के अंदर और इसी के अंदर डेली वेज की लगबग 45 ग्राम से लेके 50 ग्राम तक यह पाइले बन जाती है रहत से बनी हुई इसके कुंडे भिए आप देख सकते हो कुंडे के इसाफ से भी आप लगा सकते होगे यहाथ से बनी होई पाइल मैं आपको एक पाइल और दिखाता हूं यह देखिए पाइल इस पाइल की खास बात यह है इसकी लाइफ बहुत जादा है क्योंकि यह पहले डहलाई की पाइल है पहले चलती थी इस तरह की पाइले औ और आज भी यह पाइले बिखते हैं इनकी लाइफ यह लगा के चलो एक बार बंदे ने ले ली तो तीन तीन चार चार पाच पाच साल यह निपाल देती है कभी तूटती ही नहीं इसका वजन 55-60 ग्राम इस पाइल का वजन बैठता है मैं आपको एक आइटम दिखाता हूं यह हाथ से बना हुआ आइटम है गोंगरों का बलती की अवाई है जो काला मन का है इसका अमांट नहीं लगेगा यह 15 गराम चांदी के अंदर डेड़ तोला चांदी के अंदर ही यह त्यार हो जाती है शिर्फ 15 गराम के अंदर आजकल यह ब्लैक मनकी की पाइल होती है और यह पाइल देखिए आप यह भी हैंड मेटेड वाइल है और डिजैन इसका देखिए और डेली पैनने का यह आइटम है आपको इस डिजैन और दिखाता हूं यह देखिए चैन के अंदर हल्केल की कहीं कहीं पे तीन परतार की गुच्छी हल्केल की लगी हुए जिससे इसक मेटिए और आपको होद्कम देखनें को मिलेगी किसी वीजियर दिशोप्र आप जाओगे यह हाथ से बनती है मसीन से नहीं बन सकती बनी बनाई जो आती है सब्सक्राइल से पता लग जाता है जो इससे पता लग जाता है यह चांदी का इसाफ साथ कुछ लोग मांगते हैं आलकाल का स्टोन तो इस तरह की पाइल है और यह देखिए पट्टा पाइल के अंदर ही लगबग 55-60 ग्राम इस पाइल का वजन है और यह पाइल की लाइफ भी लगबग अच्छी खासी इसकी दो साल के करीब है यह चलने लाइफ पाइल है डिली वेस दिन रात पहनने के और सबसे मोटी प्रॉब्लम कालीगी होती है अगर आप इसको हलका हलका साप करते रहोगे तो पुरी लाइफ तक काली नहीं पड़ेगी और जब मर्जी इसको वापिस भी हम आप हमें भी कर सकते हो कहीं भी आप चेक भी करा सकते हो चांदी के मामले में भी अच्छी चांदी दी है या नहीं दी नाइन टुफाइव होल मार्क में भी आप मिल जाएगी और एट जीरो ग्रेड के अंदर भी मिल जाएगी कि दोनों ग्रेड में हमारे पास अवेलबल है इसी में पट्टे के अंदर बारिक स्टोन का वरक किया होया है यह देखिए पट्टा पाय लिके में इज़ा अधर एक कि में श्टोन का नीला रेड़ श्टोन है और साथ में यह विम्धान हो他 अवह आपको एक पायाव और दिखाता हो कि यह पट्टा पाइल के अंदर हल्कालका बजर रहे हैं और यह हाथ से बनी हुई यह पाइल आप देखें कितना बहत्री इस जेंग है अपको डेली वेज की पाइल और मैं अपताता हूं आपको दिखाता हूं यह लग पैंतालीं से 50 गराम की पाइले इस तो इस यह कम जाता भी आप मांग सकते हो कि हमें इतने वजन में यह पायल जाहिए है तो वह भी हलका फुलका उपर निचे हो जाएगा यह भी 45-50 ग्राम में पट्टा पायल की दिश्चे हलके लिगी छोटी-छोटी गुछियां लगी हुई है जो बहुत अच्छी लगती है पहने हुए और हाथ की बनी पल मांगते हैं तो बहुत सारे लोग इसको इस तरीके से युज़ते हैं चैन में ही लगबग यह लगा के चलिए 40-45 ग्राम तक यह पायल है यह बहुत मजबूत चैन है और बीच में हलके लगी गुच्छी का काम किया हुए है और यह इस तरीके से इसके कुंडे आप अनुद्र हलके लगी गुच्छी जो है तीन चार जगे पुच्छी यह लगिए यह बीच में बड़ी पुच्छी साइड में चोटी पुच्छी विच में चैन का क्राम हलका हलका किया है हाथ से बनी हुई कोई कलर नहीं कोई कुछ नहीं इसके अंदर सिंपल हैंड मेंट पाइल लें हाथ से बनी हुई पाइल यह हैं और आप इसका डिजैन दे सकते इसका वजन भी लगव 55 गराम के करीव इसका वजन बैठेगा यह देखिए यह पाइल राजस्थानी स्टाइल में यह पाइल है लगबग 55-60 गराम इस पाइल का वजन है और यह घर बैठे आप मंगा सकते हैं लगव 45 गराम की करीव 30-35 गराम की करीव इस इस पाइल है आप हमसे घर बैठे मंगा सकते हैं रहा हो हुआ है यह देखिए पीच में गोली का काम किया हुए है शाskin गोली दिख रही है है यह पाइप दिख रहा है चैन के अंदर और इसका कुनड़ भी दिख सेको है हूर है और हैनमेट geez वजन लगबग यही लगा के चलो 35-40 गराम इसका वजन बैखेगा यह पाइल और देखिए आप यह पाइल बीच में हलके लिए गुच्छी गोलियां चैन वरक है साथ में यह हैंड मेटिड कुंडया बना हुआ हलका फुलका स्टोन का काम भी इसके अंदर किया वाइस पाइल के अंदर और यह पाइल का वजन भी है 35-40 गराम के क्रीब डेली वेजिज पहनने वाली यह पाइल है अब देखिए कितना बहतरी इन डिजाइन यह है यह देखिए पाइल यह चैन के अंदर हलके हलकी गोलियां लाएं और इससे इसका लुक इसका डिजाइन ने बहुत अच्छा बनता ह है और हाथ की बनी हुई यह पाइल है एक डिजाइन में आपको यह दिखाता हूं यह पट्टे चैन के अंदर हलके लिए च्छोटे च्छोटे पीस शाथ में स्टोन का हलका वरक और गुच्छियां बनी हुई है जिससे यह बहुत अच्छा डिजाइन बनता है और यह इस पाइल का वजन है और बहुत बैतरीन पाइल है यह देखिए हाथ की बनी हुई हैंड मेटेट इस पाइल है सब अलग अलग डिजाइन हमारे पास मिलेंगे कोई भी डिजाइन में आप मांग सकते हैं यह पाइल है को 70-75 गराम इस पाइल का वजन है अग के लिखी कुछ आपको दिखाता रहूंगा एक पाइल और देखिए हाथ की ही बनी हुई कितनी बहतरी इन पाइल है यह देखिए लगबग शाट पैंसट सतर पचैतर असी ग्राम तक यह बनती हैं चैन के उपटी पैंड करता है मोटी पतली हो जाती है अब राजस्तानी स्टाइल में ही एक पैल है राजस्तानी चैन के अंदर हल्के लखी गुछियां लगी हुई साथ में यह कुंडे से ही पता लगता है इस कुंडे से के हैंड मेटिड है कि नहीं यहां पर आसपास कोई नंबर बी आई ऐसा अगर आ है यह समझे कि वह हाथ की बनी हुई नहीं है वो मसीन से बनी हुई है यह मोटी गोलियां लगी हुई है चैन के अंदर यह मोटी गोलियां है और यह भी हैंड मेटिड पाइल है अभी मैं जो आपको दिखा रहा हूं सभी के सभी पाइले हैं हाथ से बनी हुई पाइले हैं जो तकरिवन राजस्थान और हर्याना में यह चलते हैं बाकी जगह तो तक्रण मसीन का इमाल चलता है काली भी नहीं पड़ती यह देखिए कितना बैटरियन डिजाइन है और आप गर बैठे ऑनलाइन आप इसको ओडर कर सकते हो और गर बैठे इसको मंगा सकते हो यह चली दोपी पाइल बोलते हैं इस और पाइल इसके लाइब शिया यह प्तटा पाइल की लाइफ भोच ज्यादा है लगवडव धाय-दिन साल तक यह पड़ता सलता इसमें कोई जड़ने वाला तो इस जड़ने वाला कोई लटकने वाला शायतर नहीं आप इस उसका उपर डिजाइन देखिए निचे चालर हाथ से बनी होई पाइल है और फंक्शन वगारा में आप इसको पहनोंगे तो बहुत जवादस्ती आएक है लाइट वेट एक पाइल में आपको दिखाता हूं मातर 25-30 गराम दो धाई तो लेकि पाइल आप कह सकते हैं इसकी किम्मत कि अगर मैं बात करूंगी पंदरा सोर प्रेविस की किम्मत से स्टार्ट हो जाती है पंदरा सो से लेकि दो हजार इकिस वाइस सोर पर एक डिजैन और मैं आपको दिखाता हूं यह दिखें है यह चैन के निच्छी हल्की चुटी-चुटी घेरी लगी होई है औ कि दबल चेंड और निच्छी जालर का वरक इसके अंदर किया है है और इसका इस कुणडा भी आपन के इंदर किह कर बने हुए है हैं में का क्रीब इसका वजन यह आपने वीडियो से करना चालते हो तो हमारा कॉंटेक्ट नंबर दिया वया है एड्रेस दिया वया है आप इन कोर्ड नंबर आप चेक कर सकते हो प्रॉपर तरीके से और हमसे घुडियोपोल के जुरी भी बात कर सकते हो धन्यवाद